देश में एक तरफ कोरोना के मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं तो वहीं संगम नगरी प्रयागराज में आस्था के नाम पर एक ऐसा मेला लगने जा रहा है जहां रोजाना लाखों की भीड़ जुटेगी। मेला शुरू होने से पहले ही तमाम लोग संक्रमित हो चुके हैं। ऐसे में तमाम संत महात्मा ऐसे हैं जिन्होंने पहल की हुई है। वो ये चाहते हैं कि कल्पवासियों को छोड़कर बाकी पूरे मेले को इस बार स्थगित कर दिया जाए, भीड़ कतई न लगने दिया जाए। और इसके लिए संत महात्माओं ने मेला प्रशासन से अपील की है, सरकार से अपील की है और श्रद्धालुओं से भी अपील की, की जा रही है। हमारे साथ इस वक्त प्रयागराज के शनि धाम के पीठाधीश्वर आचार्य प्रवीण मिश्रा जी हैं। हम उनसे बात करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। बताइए, क्यों आप चाहते हैं कि मेले पर जो है भीड़ इकट्ठा होने पर, मेले के सामान्य आयोजन पर कल्पवासियों को छोड़ करके उस पर रोक लगाई जाए?
देखिए, कल्पवासियों का तो भाई अपना संकल्प है, तो उनका तो अपना पूर्ण करना है। तो कल्पवासी अपने टेंट में भी रहते हैं, वो बाहर थोड़ी ज़्यादा कम रहते हैं। मेन रोक लगाना चाहिए जो यहाँ पे जो मेला लगता है बाहर, जिसमें झूले या ये सब लगते हैं, वहाँ पे लोकल भीड़ बहुत ज़्यादा इकट्ठी होती है, उसको प्रशासन को रोकना चाहिए। और जो कल्पवासी हैं उनको एक जगह इकट्ठे करके उधर उनकी व्यवस्थाएं ठीक कर दें। मेले में अंदर अगर भीड़ नहीं आएगी तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
मतलब आपका कहना है कि कल्पवासियों को छोड़कर जहां भीड़ का आयोजन होता है उस पर रोक लगा दें।
उस पर रोक लगा दी जाए। जी जी जी।
इसके लिए आपकी तरफ से क्या पहल की जा रही है, किस तरीके से आप लोग सरकार और मेला प्रशासन से बात करेंगे?
हम लोग हम लोग अभी आपस में साधु संतों से बातचीत कर रहे हैं और इसके बाद हम लोग आग, आगे भी अपना कार्यक्रम जैसा हम लोग का बनेगा, हम लोग आगे कार्यक्रम इसको बढ़ाएंगे। जी।
श्रद्धालुओं से भी कोई अपील करना चाहेंगे, क्योंकि लोग ये मानते हैं कि यहाँ हम आएंगे, डुबकी लगाएंगे तो मोक्ष मिल जाएगा, तो श्रद्धालुओं से किस तरीके की अपील है कि जीवन बचाना ज़्यादा ज़रूरी है, आस्था बाद में भी हो सकती है?
हाँ जी, जीवन बचाना बहुत ज़रूरी है और उसके लिए आजकल तो घर घर में सब टीवी लगे हुए हैं, लाइव आपके यहाँ चल रहे हैं और आप सब लोग दिखाई रहे हैं, तो आप लोग घर से ही दर्शन करें, दर्शनाम मुक्ति दर्शन करें, पूजा देखें, सब कुछ आप दिखाई रहे हैं और उसको घर से ही देखें। और जी
मतलब मकर संक्रांति या बाकी प्रमुख स्नान पर्वों पर जो आम श्रद्धालु वो ना आए।
हाँ, वो कम से कम आए भाई, जो मैंने बताया ना, जो कल्पवासी हैं वो आए, अपना बेचारे कल्पवास कर रहे हैं और भीड़ भाड़ न लगाएं, लोकल पब्लिक न इकट्ठी हो और जो झूला मेला है उसमें थोड़ा सा ध्यान रखें प्रशासन हमारे, तो ठीक हो जाएगा। जी।
आप बताइए कि क्या अगर श्रद्धालु घर पे ही रह करके संकल्प ले लेते हैं, घर पे ही रह के पूजा अर्चना करते हैं, तो उनको यहाँ का फल मिल जाएगा? क्योंकि महामारी में जान बचाना ज़्यादा ज़रूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। जान है तो जहान है। हम सभी श्रद्धालुओं से सभी से प्रार्थना करेंगे इस बार इस महामारी को देखते हुए, हमेशा महामारी न रहती है न रहेगी, इस बार महामारी को देखते हुए स्वविवेक से निर्णय लें, कम से कम मेले में पहुँचें, यही प्रार्थना।
सरकार और मेला प्रशासन से भी यही अनुरोध है।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल यही अनुरोध है। भीड़ भाड़ जहाँ होती है ज़्यादा उनको बंद करावें।
बिल्कुल संगम नगरी प्रयागराज में जो Magh Mela लगने वाला है उसको लेकर अब साधु संतों ने पहल शुरू कर दी है और प्रयाग के जो शनि पीठाधीश्वर हैं प्रवीण मिश्रा जी, उन्होंने मेला प्रशासन से और सरकार से अनुरोध किया है कि कल्पवासियों को छोड़कर बाकी आम श्रद्धालुओं के मेले में दाखिल होने पर, मेले के आयोजन पर पाबंदी लगा दी जाए। और इसके साथ साथ उन्होंने श्रद्धालुओं से भी अपील की है कि वो घर पे ही रहकर संकल्प कर लें, पूजा अर्चना कर लें, उनको वही पुण्य मिलेगा जो यहाँ आकर गंगा में डुबकी लगाने पर होता है। मोहम्मद मोइन, ABP Ganga, संगम नगरी, प्रयागराज।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।